देश का सबसे बड़ा bank State Bank of India कई तरह के credit card जारी करता है। बैंक की तरफ से credit card पर कस्टमर को कई तरह के डिस्काउंट और कैशबैक ऑफर्स भी दिए जाते हैं, लेकिन बैंक अपने कस्टमर से इन credit card के इस्तेमाल के बदले कुछ चार्जेस भी लेता है। ये चार्ज credit card से जुड़े टर्म्स एंड सर्विसेज पर कस्टमर को देने होते हैं और हम ये चार्जेस दे भी रहे होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि आखिर हम किस चीज़ के चार्जेस दे रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में अगर आप SBI credit card holder हैं तो हम जानेंगे कि आपके कार्ड पर कौन कौन से चार्जेस लग रहे हैं जिनसे आप अभी तक अनजान हैं। तो आइए जानते हैं। एनुअल चार्ज और रीन्यूअल चार्ज की सबसे पहले बात कर लेते हैं। SBI credit card पर एनुअल चार्ज और रीन्यूअल चार्ज दोनों देना होता है, जिनमें कि एनुअल चार्ज एक बार देना होता है जबकि रीन्यूअल चार्ज हर साल आपको देना होता है। SBI की credit card website sbicard.com के अकॉर्डिंग credit card अलग अलग वेरिएंट में होते हैं और इसीलिए ही इसके चार्जेस भी अलग अलग हैं। बैंक की तरफ से ये चार्ज कार्ड होल्डर के अकाउंट से सीधा ले लिया जाता है, जिसकी इंफॉर्मेशन उसे अगले महीने की स्टेटमेंट में मिलती है। दूसरा चार्ज है cash advance charge. Card holder को किसी इमरजेंसी में कैश की जरूरत पड़ने पर विड्रॉल करने की फैसिलिटी मिलती है। SBI इस फैसिलिटी के बदले यानी विड्रॉल पर credit card कंपनी जो है वो चार्ज वसूलती है और सेम इसकी इंफॉर्मेशन भी कार्ड होल्डर को अगले महीने के स्टेटमेंट में मिलती है। अगर कार्ड होल्डर भारत या फिर किसी और देश में विड्रॉल करता है तो इसके बदले भी उसे एक्स्ट्रा चार्ज देना होता है। तीसरा है cash payment charge. SBI credit card holder को बकाया पेमेंट के लिए किसी भी ब्रांच को चुनने की आज़ादी होती है। कहने का मतलब ये है कि credit card होल्डर का अगर कुछ बकाया बचा हुआ है भुगतान के लिए तो वो किसी भी ब्रांच में जाकर उसकी पेमेंट कर सकता है, जिसमें उसे स्लिप में credit card नंबर और अमाउंट की इंफॉर्मेशन देनी होती है। इसे बैंक के काउंटर पर जमा करने से आसानी से पेमेंट हो जाता है। बिल पेमेंट के बाद कार्ड होल्डर को जो है तुरंत पेमेंट रिसीट भी दी जाती है। SBI इस फैसिलिटी के बदले भी आपसे चार्ज लेता है। चौथी fees है इंटरेस्ट फ्री ग्रेस पीरियड की। दुकानदारों या व्यापारियों के लिए इंटरेस्ट फ्री ग्रेस पीरियड 20 से 50 दिनों तक का हो सकता है, लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब पिछला बचा हुआ अमाउंट एकदम क्लियर हो। पर अगर आपने ATM से कैश निकाला हो तो ये फैसिलिटी आपको नहीं मिलती। अगर आपने फिक्स डेट पार कर दी है तो आपको ये चार्ज देना ही होगा। पांचवा चार्ज है डेडलाइन चार्ज। EMI के साथ सभी ट्रांजैक्शन के बकाये का अगर भुगतान ट्रांजैक्शन की तारीख से लेकर आखिरी तारीख तक किया गया है तो पूरे महीने का इंटरेस्ट आपको देना होगा। अगर कार्ड होल्डर ने तारीख से पहले पूरा भुगतान नहीं किया है, यानी थोड़ी भी रकम नहीं दी है, तो भी आपको चार्ज देना होगा। तो क्योंकि हम credit card का इस्तेमाल तो कर रहे होते हैं, पर बहुत सारे बैंक्स या credit card इशूअर हमसे बहुत सारे चार्जेस जो हैं वो छुपा लेते हैं, जिसे हम हिडन चार्जेस कहते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि जो कार्ड आप यूज़ कर रहे हैं उनके सभी चार्जेस के बारे में आप जानें। अभी तो हमने आपको SBI के चार्जेस के बारे में बताया है, लेकिन आप अगर किसी और कार्ड के चार्जेस के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तब तक यूज़ करते रहिए credit card, क्योंकि credit card सही है।